यार तुम लोग क्यों अजीब अजीब तरीके की बातें यार समझाते हो लोगों को, यार गुमराह करते हो नए यूट्यूबरों को, यार कहीं किसी पर भी वीडियो बना देते हो। YT studio बार बार खोलने से ये हो जाएगा, आप देख लो यूट्यूब पर भरी पड़ी है वीडियो। क्या तुम लोग चाहते हो यार? ये बड़े जो यूट्यूबर हैं वो तो खैर अपना बनाते ही हैं यार, उसके अलावा तुम लोग भी यार। एक भैया ये है देखो, ये बता रहे हैं कि youtube yt studio आप बार बार अगर आप ओपन करोगे तो आपका channel dead हो जाएगा, आपका चैनल बर्बाद हो जाएगा। यार किस तरीके की वीडियो बनाते हो यार, कहाँ से आते हो तुम लोग यार, पता नहीं किन किन चीज़ों से यार लड़ते लड़ते यार दिमाग पूरा ख़राब हो गया। तुम लोग ये सारी चीज़ें बताते रहते हो यार, समझ में नहीं आता। भैया मैं आप लोगों को बता दूं कि YT studio, YT studio YouTube ने इसलिए दिया है कि आप अपना जो भी काम करते हो वहां पर अच्छी तरीके से वो सारा लेखा जोखा देखने को मिलता है। वहां से वीडियो आप डिलीट भी कर सकते हो। डिलीट करने के लिए तीन ऑप्शन आते हैं। जब वीडियो पर आप क्लिक करोगे तो साइड में आप देख सकते हो यहाँ पे कि थ्री डॉट दिए होते हैं। थ्री डॉट पर जब आप क्लिक करोगे तो नीचे सबसे ऑप्शन मिलता है डिलीट का, यहां से वीडियो डिलीट हो सकती है। और ये भैया बता रहे हैं, कह रहे हैं कि भैया YT studio से वीडियो अपलोड किया जाता है, वीडियो डिलीट हो ही नहीं सकता है। यार देखो YT studio YouTube ने इसलिए दिया है कि आपका अगर कहीं वीडियो गलत हो गया है तो आप उसको हटा भी सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपका चैनल वही डाउन कर देगा। यार तुम लोग कैसी कैसी भ्रामक चीज़ें फैलाते रहते हो, समझ में नहीं आता यार क्या चाहते हो तुम लोग। एक वीडियो बताओ, दो वीडियो बताओ, तीन वीडियो, चार चार, बीस बीस वीडियो इस चैनल पे आपको मिल जाएंगी और वही चीज़ यार दोहरा दोहरा के लोगों को यार गुमराह करते हो। यार ऐसा मत करो प्लीज़ यार, नए यूट्यूबर हैं, आप लोगों का वीडियो देखते हैं और आप लोगों को फॉलो करके रखे हैं यार, तो उन लोगों को गुमराह करो मत। भैया आप लोगों को मैं बता दूं, यूट्यूब जो स्टूडियो होता है उससे आपका रीच डाउन नहीं होता, उसको बार बार खोलो यार, इसीलिए दिया ही है। वहाँ पर देखो अभी एक और भी उसमें इम्प्रूवमेंट किया जा रहा है, तमाम प्रकार के ऑप्शन उसमें ऐड किए जा रहे हैं। आने वाले दिनों में आपको वहीं से वीडियो अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाया करेगा और मिल भी गया है, कुछ कुछ लोगों को मिल भी गया है और जिनको नहीं मिला वो अपडेट कर लें। ऊपर प्लस का निशान देख सकते हो, यहाँ से आप YT studio से वीडियो भी अपलोड कर पाएंगे। तो यार ये पता नहीं क्या यार भ्रामक चीज़ें, तो भैया गलत फहमी में ना रहो। तो भैया यार गलत फहमी में ना रहो और आराम से काम करो और करने दो लोगों को। यार इस तरीके की गलत अफवाहें फैलाए चले जा रहे हो। YT studio की ये बार बार खोलोगे तो YT studio आपको यूट्यूब है जो आपका चैनल डाउन कर देगा वीडियो डिलीट करने से। यार मैंने भी अपने चैनल की बहुत सारी वीडियो डिलीट करी हैं और डिलीट करने के बाद भी आपको ये वाली वीडियो दिखाते हैं। ये लगभग साढ़े नौ मिलियन व्यूज आए हैं इस वीडियो पर, आप देख सकते हो जाके। वीडियो डिलीट करने के बाद ये वीडियो वायरल हुआ है। तो ये क्या है? तो यार ऐसी भ्रामक चीज़ों में ना पड़े यार, अच्छे से नॉलेज दो लोगों को यार, गुमराह ना करो, समझ गए ना आप।
तो यार समझ गए आप, गुमराह मत करो यार किसी को। यार इस तरीके से अगर आप वीडियो बनाओगे और लोगों को बता रहे हो यार गंदी नॉलेज क्यों देते हो, यार नॉलेज सीख लो फिर इसके बाद में आप यूट्यूब पर आइए, समझ रहे हो। YT studio से भैया आपका कुछ बिगड़ने वाला नहीं है। हाँ, लेकिन एक कंडीशन है, एक कंडीशन आपको ये है ध्यान रखना पड़ेगा कि जब भी आप अपना वीडियो अपलोड करें तो समय दे दें तीन घंटे, यानी वीडियो अपलोड करने के तीन घंटे बाद ही YT studio खोलें। क्यों ऐसा? इसलिए मैं बोल रहा हूं कि जब आप वीडियो अपलोड करते हो तो सारा प्रोसेस जो आपका YT studio होता है, ये सारा प्रोसेस कहाँ जाता है, यूट्यूब के एल्गोरिथम में। और वहां पर अगर आप उसके साथ में छेड़खानी कर दोगे तो हो सकता है कि आपका वीडियो जो आपने करंट वीडियो अपलोड किया है उसका रीच कम हो जाए। तो यार ऐसी गलती ना करें, तो वीडियो अपलोड कर दें, अपलोड करने के तीन घंटे बाद ओपन कर लें और फिर तभी कमेंट के जवाब दें। पता नहीं लोग यार कहाँ कहाँ से चले आते हैं और ऐसा ऐसा नॉलेज दे के चले जाते हैं यार। तो यार नया जितना यूट्यूबर है वो बेचारा फंसा पड़ा हुआ है, ये परेशान है कि यार क्या करें यार, यूट्यूब YT studio खोले कि नहीं खोले, यार कुछ समझ में नहीं आता। तो यार ऐसी गंदी अफवाहें मत फैलाओ और कुछ भैया जानकारी सीख लो, फिर उसके बाद में लोगों को नॉलेज देना प्रारंभ करो। हम ये नहीं कहते कि आप गलत कह रहे हो, आप सही कह रहे हो, लेकिन आप अपना एक्सपीरियंस बता रहे हो, आपके साथ कुछ कुछ भी हुआ होगा यार, दूसरे के साथ में ऐसा क्यों करवा रहे हो। YT studio में देखो एक रिसर्च का ऑप्शन आता है और रिसर्च पे आप जाइए, यूट्यूब खुद वहां पर आप लोगों को बता देता है कि आप की जो ऑडियंस है वो किस चीज़ को ज़्यादातर सर्च कर रही है, और वहीं पर आप ट्रेंडिंग जो टॉपिक है जो ज़्यादातर लोग सर्च करते हैं उसी पर आप वीडियो बनाइए और काम करिए और काम करने दो, लोगों को भ्रामक चीज़ों में ना रखो। तो भैया यूट्यूब स्टूडियो जो है वो आप खोल सकते हो। तो यार आज का वीडियो दोस्तों बस इतना ही बताना था आपको, और अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों कल नई किसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत।